पर नुए सूप्रभात बाल मित्रान्नों माराठी चयाता सामध है तुम्हा सगडत सो खुप- खुप स्वागत है। सुप्रभात मेरे नन्य दूस्ता मराठी की इस तासिका में अब सबीकां बहुत-बहुत स्वागत है । तो चलो, देखते हैं, आज के इस तासिका में हम क्या सीखने वाले हैं। पुलानो, मागिलता समधे आपन स्वरान शोड़क करून घितली हुझती। तर थोड़के आथ, आपना ता भुभे आथ कि आपन काय शिकलोते। दोस्तो, हमने पिछले इवतासिका में स्वरों से अपनी पहचान कराई थी। तो आएए देखते हैं संग्षिप में कि हमने क्या सीखा था। मुलाक्षरे, मुलाक्षरे मतलब वर्ण माला, मुलाक्षरान न वर्ण असे मनतात। मुलाक्षर मतलब वर्ण माला, उनको वर्ण भी कहते है, मुलाक्षर आन मदे स्वर आने वियंजने आसताथ, वर्ण माला में स्वर और वियंजन होते है स्वर मन्जे, इंगलिश मदे वर्ण जैसे मैंने आपको पिछली तासिका में ही बताया था, स्वर मतलब वर्ण इंगलिश आल्फबेट्स में जैसे वर्ण होते हैं, वैसे माराठी में स्वर होते हैं और आज हम सीखने जा रहे हैं वियंजन, वियंजन मतलब इंगलिश आल्फबेट्स में जैसे कॉन्सोनेंट्स होते हैं, वैसे माराठी में होते हैं वियंजन, तो आएए पढ़ते हैं वियंजन तो बच्चों, ये वियंजन होते क्या हैं, इनकी व्याक्या आएए देखते हैं, जामुड अक्षरांचा उच्चरसथी स्वरांची मदद लागते हैं, तहां अक्षरांणा वियंजने मंदता था मतलब, जिन अक्षरों के उच्चारण के लिए स्वरों की सहायता ली जाती है, उन अक्षरों को वियंजन कहा जाता है सलातर मंगुलानों पाहुया वियंजने, पहिला वियंजना है, क, क, कमड, क, कमड, ख, खर्बूज, ग, गणपती, ग, गणपती, घ, घर, घ, गर, जन्यण, नई, छै, जन्यण, ख, सम्चा, च, संचा, च, च, च चत्री, ज, जहाँ, क, च, चत्री, ज, जहाँ ज जहाज ज जहन्डा ज जहन्डा त्र तर्बूस त, तर्बूस, थ, थसा, थ, थसा, द, डमरू, ध, धग, ध, धग, न, बान, न, बान, त, तराजू, थ, थ, थवा, थ, थवा, ध, दर्वाजा, ध, धबधवा, ध, धबधवा, न, नल, न, नल, प, पतंग, थ, खनास, थ, खनास, ब, बदक, भ, बदक, भ, बट्टी, भ, बट्टी, म, मगर, म, मगर, य, यद्न्या, य, यद्न्या, र, रात, र, रात, ल, लसुन, ल, लसुन, व, वटवागूल, व, वटवागूल, श, शहामरूग, श, शहामरूग, श, शटकोण, श, शटकोण, स, ससा, स, ससा, ह, हरण, ह, हरण, ल, बाल, ल, बाल, क्ष, क्षत्रिय, ज, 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 ज आज हमने सीखा कि व्यांजन क्या होते हैं और वे कौन-कौन से होते हैं। आपना था इते स्थामबुया और भेटुया पुना पुण जाता साला। धन्यवाद। तो बच्चों आज के लिए हम यही रुपते हैं और मिलते हैं अगली तासिका में। तब तक के लिए धन्यवाद।